हम ने आप देखा किस तरह किसे इरैशनल नमबर्स रूट 2 रूट 3 रूट 5 रूट 6 सावन इंको रिप्रेजंट करता है अब हम कुछ और इरैशनल नमबर्स लेते हैं पटर वह नॉर्मल नमबर्स नहीं जैसे कि सब्सक्तूरू रूट 3 वैसे नहीं लें जैसे कि हुआ रूटो वो गुए हुए सब बॉंठ ऐसे नमब्स को कैसे हम नमब्लाइक प्रेस्ट करते हैं। या फिर 9.1 ऐसने नमब्स या फिर 8.9 ऐसे नमब्स को एसे कुछ कुछ decimal numbers under root हम उन्हें number line में कैसे रिप्रेस्ट करते हैं यह हम आज लेखी है ठीक है अच्छा जैसे कि हम यह सब लेते हैं root over 7.7 हम number line पे रिप्रेस्ट करेंगे इसके लिए number line प्राइब करते हैं उसके बाद मैं यहां पे कोई पॉइंट में देता हूं suppose A उसके बाद स्केल से आप 7.7 cm का एक दिश्टन्स फॉर्म करो A से जहां पर जाके end होगा वहां पे आप B पूट करो मतलब हम ने यहां पर A से B तक हमने 7.7 cm द्राओ किया देन B से 1 cm के दिश्टन्स पे एक और पॉइंट पूट करो C मतलब B से लेकर C तक हमने 1 cm द्राओ किया मतलब overall A C जो है वो 7.7 plus 1 I mean 8.7 cm कम हो गया यहां तक इस्टा करने के बाद आपको A और C का perpendicular bisector द्राओ करना पड़ेगा A और C का perpendicular bisector आप लोग आता है दैन आप परपेंडिकुलर से कट करेगा और वो लाइक इस लाइन के साथ जो एंगल करेगा वह एंगल है नाइटी लो ऐसे लाइक को हम बोलते पर्पेंडिकुलर वैसे उसको फॉर्म करने का तरीका है आप कमपास लो इस एंड में कमपास पुट करो और इसका हाफ एप्रॉप्स जहां पे भी होता हो उससे ज्यादा रेडियस लो लेकर आप ऊपर एक आर्ख खीचो एक नीचे आर्ख खीचो बैं आप इस एंड को इस बड़ सेंटर लेलो एंड वही रेडियस आप इन इस एंड से की लो लेकर इधर एक आर्ख खीचो और इधर एक आर्ख खीचो बदद ये आर्ख आपको दोनों पॉइंट ऑफ इंटर्सेक्शन के ऊपर से जो लाइन ड्रॉब होगा वो लाइन त्याराता है पर्पेंडिकुलर बाइसेक्टर अभी इस तो कमी ने पुट करोँ हैं और यही रेडियस हम उसे भी लेंगे और हम यहां पे आख की चेंगे और फिर हम यहां पे आख शेंगे कि प्लियर लिए तो हम दोनों एंड से हम आप किचेंगे और फिर इन आप को हम कनेक्ट कर देंगे कनेक्ट कर देंगे हम इना को कनेक्ट करने से यह जो मैंने लाइन अभी ड्रॉप किया वह एसी इस नंबर लाइन को जिस पॉइंट में कट करता है आप उसे कुछ नेम पुट करता है जैसे वह नहीं आप ओडा दिया तो यह जो लाइन में ड्रॉप किया सपोस्ज इस इस पी इस इस क्यूव सबसे पहले हमने यह आपर क्या किया I have drawn a number line or any line draw a line and mark a and b such that a b equals sorry a and b नहीं इसे आप डाला है से a b and c a b and c such that a b equals 7.7 centimeter and b c equals 1 centimeter यह आप first sentence put करो okay then number two हमने पर्पेंडिकुलर बाइसे के बिच में हम लिखेंगे I have drawn a perpendicular perpendicular bisector perpendicular bisector of a c at कांपे ओ पे करो किया at I have drawn a perpendicular bisector of a c at o तर अब सेंटर लोगे सेंटर लेकर आप यह जो रेडियस है o c रेडियस लेकर आप यहाई साभी सेंटर लोगे साभी सेंटर लोगे साभी सेंटर लोगे साभी सेंटर होगा o रेडियस होगा o c देको आप रेडियस o a भी ले सकते हो क्योंकि o is the midpoint for a c क्योंकि हमने यहाँ पे जो ड्रॉप किया है वो है perpendicular bisector bisector बिसेंटर का मतला है o से a का भी उत्मरी डिस्टिंस है तो आप radius o c लोग या o a लोग कोई फ़र्थी पढ़ता तो radius आप o c ले लोग लेकर आप यहाँ semi circle drop कहाँ यहाँ लिखेंगे इसको number 3 by taking by taking o as centered and o c is the radius I have drawn a semi circle I have drawn a semi circle clear अच्छा यहां पत करने के बाल हमें बी पे एक perpendicular line वना ना पड़ेगा इसके लिए पर्पेंडिकुलर line हम बनाएंगे वो savi circle को jes point में कट करने यहां पी इस जगे जहां पी कट करने हैं हम वहां पी ना पूट कर जाते हैं ठीक इसके लिए इसके लिए हम step निखेंगे पर्पेंडिकुलर line is drawn पर्पेंडिकुलर line is drawn on a c at b which cut आगे मैं यहां का td cut which cut the arc at d ठीक है a c को b में पर्पेंडिकुलर बना है a perpendicular line is drawn on a c at b which cut the arc at d यह में तक क्लिया अब connect करो o को d के साथ o को d के साथ connect करो then अब को एक right angle triangle में लिए o b d ठीक है यहां पर मैं कुछ measurements निकाल हुआ जैसे यहां पर हमने a c का measurement क्या निकाला this यह semi circle a c पर बनाए गया है तो a c semi circle के लिए diameter हो गया अगर a c के यह सारी circle के लिए a c diameter है 8.7 तो फिर इस semi circle का radius o c diameter का half होगा तो हम यहां पर लिख सकते हैं क्या क्या radius है कितने सारी radius आप इक पर देखो तो o a radius है मैंने का था ना o से c o से a उतना देखो यह arc आपको दिख रहा है ना इस arc के कही पर भी कोई point ले लो और center o तक आओ आपको same distance मिलेगा तो a arc जो है a के उपर से जा रहा है a से o तक जितना distance है arc c से भी जा रहा है तो c से o का distance सेम है d point भी center की उपर यह है वहां से भी आप center पर हो आपको same distance मिलेगा मतलब यह सब के सब radius है तो o a, o c, o d यह सब radius है और यह सब diameter ac का half होगा तो diameter ac उसका half diameter ac is 8.7 and half on this तो इतना centimeter हमें मिलेगा radius तो radius हमें मिल गया तो मैं radius od पे measurement पुट करें तो radius od is 8.7 upon 2 अच्छा अब मैं o b कैसे निकालेंगे देखो o b हम ऐसे निकालें o b is equals to o c minus b c चाहिए है o c यह पार्ड है जिसमें साम b c अगर minus करे तो आम यह हम o b मिलेगा अब o c का length है यह देखो आप o c का length आपको यहां पे मिलेगा o c radius है o c इदर देखो o c का value है 8.7 upon 2 and b c का value आपको यहां मिलेगा हमने b c पहले निकाल दिया था 1 cm b c 1 cm हम इस a c कर देखो 8.7 minus 2 so हमें बिलेगा 6.7 by 2 o b हमें 6.7 by 2 तो अभी हमें इस right angle triangle के अंदर हमने o d निकाल लिया o b निकाल लिया अब हमें b d निकालने है अब b d हम ऐसे नहीं निकाल सकते b d निकालने के लिए हमें निकालने निकालने हमने जब b d बनाया था तब हमें b d इस लाइंगी पर perpendicular बनाया था जिसके बज़े से हम यह आपर 9 d निकालने का तो यह एक right angle triangle तो अगर यह right angle triangle है हम यहाँ पर पार कर सकते मैं इससे यहाँ करता हूं मुझे फ़ोड़ा सा space की जरूरत है in triangle o b b o b d triangle यहाँ हम pythagoras theorem करें तो o b square plus b d square equals o d square perpendicular square plus d square यह d square perpendicular square यहाँ ते high body in your square ठीक है अच्छा o b o b हमने अभी निकाला 6.7 square plus b d हमने यहाँ निकाल है o d o b d तो sorry b d नहीं b d हमने निकाल रहा है तो b d copy कर लें o d हमने निकाल रहा है 8.7 by 2 square यह हमने values यहाँ पर put कर दिया अभी मैं इस value को other side shift कर देता b d square equals 8.7 by 2 square minus 6.7 by 2 square यहाँ मैं थोड़ा algebraical formula यूज करूँगा आपको जब भी a square minus b square मिले तो आप क्या करते हो a plus b a minus b यह formula apply करते हो आप यह formula जानते हो तो हम यहाँ पे वो use करें अब इस part को a मालो तो इसके square है आप इसको b मालो इसमें भी square मतलब a square minus b square तो आप इसप्रिकल फार्मूला a plus b a minus b so b d square equals a plus b 8.7 by 2 plus 6.7 by 2 यह a plus b then हम a minus b करेंगे 8.7 by 2 minus 6.7 by 2 a plus b a minus b a minus b के बीच में कुछ नहीं है तो multiply तो यहाँ पे इन दोनो bracket के पीश में multiply okay अब हम इसे plus करेंगे हम इसे plus करेंगे b d square equals अब इसे plus कर जेते plus करने से lcm लेंगे 2 or 2 का lcm 2 8.7 plus 6.7 okay other side उसमें भी हम plus करेंगे sorry lcm लेंगे 2 2 or 2 का lcm 2 8.7 minus 6.7 अब आप इसे plus करो plus करने से आपको मिलेगा 7 7 14 6 or 8 14 और 1 करी दा 50 अपन 2 यहां प्याज माइनस करो माइनस करने से आपको मिलेगा 1 2 2 और नीचे दी 2 और 2 8.7 से 6.7 माइनस करते हैं तो 2 तो 2 बाइ 2 बंदल 1 कुआ आजाए तो हम इससे डिवाइट कर देए डिवाइट करने से हमने क्या मिलेगा 14 7.7 डिवाइट करने से मिलेगा 7.7 तो BD square इस 7.7 इस BD square इस 7.7 सो BD का value हमें क्या मिलेगा अगर हम square को हटाना चायदा में क्या करना पड़ेगा अन बोज साइट हमें root apply करना पड़ेगा ओके इंपाइज डिवाइट BD square equals to 7.7 मुझे square हटाना तो on both side मैं root apply करना root apply करने से square root cancer BD equals to under root 7.7 क्या लिएची आपको BD का value मिलिया मुझे BD का value मिलिया तो BD हमें क्या मिला root over 7.7 हमारा सवाब तो यही खाना represents root over 7.7 तो आप मुझे पता चलिए कि इसमें कौन सा length root over 7.7 है पता चलिए अब हम इस radius को लेंगे center लेंगे B को B को center लेंगे और इस radius को लेंगे arc कीच लेंगे तो B center BD radius और फिर arc कीच लेंगे हमारा steps of construction कहा रुखागा कि हमने यहाँ पे perpendicular line बनाते है जो arc को cut करता है उसी पे आप लिख दो joint od continue करो joint od ठीक है उसके बाद आप यह pythogarist theorem show कर रहे हो ठीक है कितना number point था 4th अब आप 5th लिखेंगे number 5 step for construction के अंदर ही आएगे यह पर जो 4th point है 4th point के बाद यह आएगा 5th में हम लिखेंगे आपर by taking by taking b as center b as center and bd as radius bd as radius bd as radius an an is drawn an arc is drawn pitch cut the line ac at minus e number at e thus e represents e represents root over 7.7 on the number line okay clear here you you